प्रिय छात्र छात्राओं, आज हम अपने BA part 1st के पहले पेपर प्राचीन भारत के इतिहास में जो हमारा चैप्टर चल रहा है प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने के स्रोत, उसके अपने अंतिम विश्लेषण की बात करते हैं। अभी तक हम लोगों ने जो पुरातात्विक स्रोत थे उनके बारे में बात की, साहित्यिक स्रोतों में बात की और साहित्यिक स्रोतों में हमने धार्मिक और लौकिक स्रोतों की बात की। लौकिक स्रोतों के अंतर्गत ही विदेशी वृतांत भी आते हैं और उनके द्वारा जो भारत के ऊपर लिखा गया <clears throat> लेखन है वह हमारे प्राचीन भारतीय इतिहास के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। <clears throat> प्राचीन भारतीय इतिहास लेखन में विदेशी वृत्तांत की अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका है। भारत में समय समय पर यूनानी, बैक्ट्रियाई, अरबी व चीनी यात्री व लेखक आते रहे और यहाँ चाहे वो शिक्षा प्राप्त करने के लिए आए हों या यहाँ पर किसी पदाधिकारी के रूप में आए हों या किसी शासक के साथ में आए हों, उन्होंने भारत को देखा और भारत के ऊपर जब तक वे भारत में रहे, भारत की जहाँ तक उन्होंने यात्राएं की, भारत में रहते हुए भारत के जीवन के बारे में उन्होंने बहुत कुछ लिखा, जिसके कारण उनके जो वृतांत हैं उन वृतांतों से हमें भारतीय इतिहास को जानने व समझने की एक नई दृष्टि मिलती है। यूनानी लेखक हेरोडोटस, टेसियस, हिकेटियस, मिलेटस ने अपनी पुस्तकों में भारत के भूगोल, भारतीयों की युद्ध प्रियता, भारतीयों के युद्ध कौशल के बारे में लिखा है। इसी प्रकार एरिस्टोबुलस, नियार्कस, चारस तथा यूमेनिस ने सिकंदर महान के साथ, क्योंकि वे भारत आए थे, तो उन्होंने सिकंदर के भारत के आक्रमण, सिकंदर की भारत में यात्रा का सजीव चित्रण प्रस्तुत किया है। इस प्रकार हेरोडोटस, टेसिसियस, हिकेटियस, मिलेटस के द्वारा भारत के भूगोल के बारे में, नगरों के बारे में, राज्यों के बारे में हमें बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है और उनके युद्ध कौशल और युद्ध प्रियता के बारे में जानकारी मिलती है। इसी तरीके से अरिस्टोबुलस, नियार्कस, चारस और यूमेनिस ने सिकंदर के समय का जो भारत है, सिकंदर के जो भारत पर आक्रमण रहे और उसमें सिकंदर और स्थानीय शासकों की क्या भूमिका रही, किस प्रकार से सिकंदर ने भारत को जीता और क्यों सिकंदर भारत से वापस गया, इन सब के बारे में इन लोगों के द्वारा हमें महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है।
यूनानी राजदूत मेगस्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में चंद्रगुप्त मौर्य की दरबारी व्यवस्था, राजनीतिक अवस्था पर अच्छा प्रकाश डाला है। हालाँकि मौर्य शासन के बारे में, मौर्य प्रशासन के बारे में हमें अर्थ, चाणक्य की अर्थशास्त्र से महत्वपूर्ण सामग्री मिलती है, लेकिन जिन जगहों की, जिन प्रशासनिक तथ्यों की कमी हमें चाणक्य की अर्थशास्त्र में रह जाती है, उस कमी को मेगस्थनीज की इंडिका पूरी करती है। मेगस्थनीज की इंडिका ने ही नगर प्रशासन के बारे में बहुत महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की। तो मेगस्थनीज की जो इंडिका है उससे हमें चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, उसकी शासन व्यवस्था के बारे में और उसकी राजनीतिक अवस्था के बारे में और प्रशासनिक ढांचे के बारे में हमें महत्वपूर्ण व तथ्यात्मक जानकारी प्राप्त होती है। स्ट्रैबो ने अपनी पुस्तक भूगोल में भारत की तात्कालिक सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक व आर्थिक दशा का चित्रण किया है। इसी <clears throat> तरीके से Periplus of the Erythraean Sea एक अज्ञात लेखक के द्वारा लिखी गई पुस्तक है, जिससे हमें बंदर, भारत के तात्कालिक बंदरगाहों का उल्लेख मिलता है। प्लिनी the Elder की नेचुरल हिस्ट्री में भारत का परिचयात्मक वर्णन है। इसके अलावा इसी पुस्तक में यह जानकारी भी हमें मिलती है कि भारत व इटली के मध्य में उस काल में भी व्यापारिक संबंध थे। शुमाचीन, मासीन, फाह्यान, ह्वेनसांग, हुईली तथा इत्सिंग भारत वे प्रसिद्ध चीनी लेखक हैं जिन्होंने भारत के इतिहास लेखन में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। ये सभी चीनी व्यक्ति भारत में बौद्ध धर्म की शिक्षा प्राप्त करने के लिए आए। उन्होंने उस समय के महत्वपूर्ण विश्वविद्यालयों से शिक्षा प्राप्त की और भारत में लंबे समय तक ये लोग रहे और इनके द्वारा भारत में रहते हुए जो यात्रा वृतांत लिखा गया उसने भारतीय इतिहास को महत्वपूर्ण योगदान दिया। फाह्यान चौथी शता, चौथी सदी के अंत में भारत आया था। उसने अपने पंद्रह वर्ष के प्रवास में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासन की सामाजिक, धार्मिक एवं राजनीतिक अवस्था का विशद विवरण दिया। यानी फाह्यान जो कि <clears throat> गुप्तकालीन चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय में आया था और लगातार पंद्रह वर्षों में यहाँ पर रहा, उस, उसने प्रवास किया, तो यहाँ के सामाजिक संरचना के बारे में, धार्मिक जीवन के बारे में व राजनीतिक व्यवस्था के बारे में उसने बड़ा नज़दीकी से देखा और उनकी उनकी बारे में बहुत ही विशद विवरण उसने अपने ग्रंथ में किया है। इसी प्रकार ह्वेनसांग सातवीं शताब्दी में भारत आया और अपने सोलह वर्ष के प्रवास में उसने हर्षकालीन भारत पर विस्तार से लिखा है। तो हर्ष, हर्षवर्धन के समय के इतिहास की महत्वपूर्ण जानकारी हमें ह्वेनसांग के लेखन से मिलती है। विक्रमशिला तथा नालंदा विश्वविद्यालयों की पत, पतनोन्मुखी इत्सिंग जो था वह सातवीं शताब्दी के अंत में भारत आया था और उसने विक्रमशिला तथा नालंदा विश्वविद्यालय जो कि एक समय में भारत के बहुत ही महत्वपूर्ण विश्वविद्यालय थे, शिक्षा के महत्वपूर्ण स्तंभ थे, उनकी पतनोन्मुखी दशा और बौद्ध धर्म का जो प्रभाव भारत में धीरे धीरे कम हो रहा था, उसके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी हमें इत्सिंग के लेखन से मिलती है। तिब्बती लेखक तारानाथ ने अपनी पुस्तक कंग्यूर और तंग्यूर में मौर्य, शक, पार्थियन और कुषाणकालीन घटनाओं का वर्णन दिया है। यानी तारानाथ ने जो अपनी पुस्तक लिखी है, उस पुस्तक में उसने बहुत लंबे समय के इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाओं का उल्लेख किया है। मौर्यकालीन इतिहास से लेकर के कुषाणकालीन इतिहास तक, जिसमें बीच में शक भी आए, पार्थिनियन भी आए और कुषाण तो थे ही, उन सब के समय की घटनाओं का वर्णन हमें तिब्बती लेखक तारानाथ की पुस्तक में मिलता है। अलबरूनी, सुलेमान अल मसूदी, फरिश्ता, मिनहाजुद्दीन अल बिलादुरी ये प्रमुख अरबी लेखक थे जो कि अपने अरबी शासकों के साथ भारत आए थे या बीच बीच में भारत में ज्ञान की खोज के लिए भारत में आए थे। इन्होंने अपनी पुस्तकों के माध्यम से भारत का परिचय दिया। सुलेमान नौवीं शताब्दी में भारत आया था और उसने प्रतिहार शासकों राजा भोज के प्रशासन का वर्णन किया है। अलबरूनी महमूद गजनी के साथ भारत आया था और उसने अपनी पुस्तक तहकीकुल हिंद में भारतीय समाज, कला, विद्या, ज्योतिष एवं गणित का महत्वपूर्ण व विशद वर्णन किया है। अलबरूनी की पुस्तक तहकील तहकीक उल हिंद भारतीय इतिहास को जानने का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। इस तरीके से हम ये देखते हैं कि इन विदेशी शासकों, इन विदेशी लेखकों के द्वारा भारत की महत्वपूर्ण व तथ्यात्मक जानकारी हमें मिलती है। जहाँ कहीं भी हमें इतिहास लेखन के अंदर, प्राचीन काल के इतिहास लेखन में दुविधा होती है, उस दुविधा को इन विदेशी यात्रियों के लेखन से हम दूर करने में सफलता प्राप्त करते हैं। लौकिक साहित्य में अगला पड़ाव आता है जीवनियों का। प्राचीन काल में बहुत सारे लेखकों के द्वारा कुछ शासकों की जीवनियाँ लिखी गईं, जिनके माध्यम से भी हमें तात्कालिक इतिहास की महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। सर्वप्रथम बाणभट्ट की हर्ष चरित्र से हमें हर्ष के जीवन की महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। बाणभट्ट हर्ष का दरबारी कवि था और उसने हर्षवर्धन के जीवन पर हर्षचरित नामक ग्रंथ लिखा, जिसने <clears throat> Harshvardhan के काल के बारे में, हर्षवर्धन के जीवन के बारे में, उसकी महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की है। इसी प्रकार संध्याकार नंदी के द्वारा बंगाल के शासक रामपाल का जीवन वर्णन रामचरित नामक पुस्तक में किया गया है, जिससे हमें बंगाल के शासन के बारे में महत्वपूर्ण जी सामग्री मिलती है। जयसिंह ने अपने कुमारपाल चरित में कुमारपाल के जीवन की घटनाओं का वर्णन किया है। हालाँकि ये ग्रंथ प्रशस्तियाँ हैं, क्योंकि ये सब दरबारी कवि थे और अपने शासकों को प्रसन्न करने के लिए इनके द्वारा अतिशयोक्तिपूर्ण, अतिरंजनापूर्ण वर्णन भी किया गया होगा, किंतु ऐतिहासिक दृष्टिकोण से उन चीज़ों को समझने में हमें एक दिशा व दशा प्राप्त होती है और इस तरीके से ये प्राचीन भारतीय इतिहास लेखन के लिए ये अत्यंत महत्वपूर्ण जीवनियाँ हैं। उस काल में विशुद्ध साहित्य भी लिखा गया जो इतिहास से संबंधित नहीं है, जैसे रत्नावली, प्रियदर्शिका, बृहत कथा, कथा सरित सागर, कालिदास के नाटक विशुद्ध साहित्य की श्रेणी में आते हैं। अर्थात इनका उद्देश्य कला के दृष्टिकोण से लेखन था, किंतु फिर भी जब हम ये कहते हैं कि साहित्य उस काल विशेष का दर्पण होता है, तो ये साहित्य उस काल विशेष की समा, समाज, राजव्यवस्था, धर्म तथा आर्थिक जीवन का बड़ा ही महत्वपूर्ण चित्रण प्रस्तुत करते हैं, जिसकी वजह से हमें इतिहास लेखन के लिए एक दृष्टि प्राप्त होती है।
यहाँ यह बात स्पष्ट कर देनी है कि ऐतिहासिक स्रोत के रूप में साहित्यिक स्रोतों की एक सीमा होती है। इनमें वर्णित लेखन से हम मानव समाज के भौतिक विकास तथा मानसिक मनोवृत्ति का पता लगाते हैं तथा इतिहासकार इन साक्ष्यों के प्रयोग में स्वयं के विचारों को इतिहास लेखन में प्रदर्शित करता है। यानी कितना भी बढ़िया लेखक क्यों ना हो, यदि इतिहासकार, क्योंकि वह व्यक्ति है, तो किसी भी घटना को, किसी भी वर्णन को करते समय उसका अपना स्वयं का भी एक दृष्टिकोण उस लेखन में रहता है। इसलिए जब वह इन साक्ष्यों का प्रयोग करता है और इन्हें इतिहास के रूप में लिखता है तो उस लेखन में उसका दृष्टिकोण भी होता है, वह पूरी तरीके से निष्पक्ष लेखन नहीं होता है। इसके अलावा ये जो साहित्य लेखक हैं, इन्हें राजाश्रय प्राप्त होता है। राजा के द्वारा इन्हें लेखन के एवज एवज में जीवन यापन की सुविधाएँ मिलती हैं, जिसके कारण वह अपने शासक का यशोगान करता है, प्रशस्ति करता है। उसके लिए, उसे प्रसन्न करने के लिए वह अतिरंजित व अतिरंजनापूर्ण लेखन भी लिखता है। अतः जब इतिहासकार अपने लेखन में पुरातात्विक एवं साहित्यिक स्रोतों का को प्रयोग में लेता है तो उसे आलोचनात्मक व तटस्थ परीक्षण कर, तटस्थ लेखन का प्रयास करना होता है। तो इस प्रकार हम ये देखते हैं कि प्राचीन भारतीय इतिहास के लेखन में इन स्रोतों का अत्यंत महत्वपूर्ण इन स्रोतों की अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका रही थी और इन्हीं स्रोतों के माध्यम से हम प्राचीन भारतीय इतिहास को नए सिरे से लिखने में और उसे प्रदर्शित करने में सफल हुए।